भाई 18,000 रुपे में लावा ब्लेज कर 5G इंडिया में लॉँच हो गया है और मेरे हिसाब से 2024 का ये वन ओ दो बेस्ट फोन्स हो सकता है कर्फ डिस्प्ले वाला अंडर 18,000 क्यूंकि भाई खतरनाक फीचर्स के साथ साथ प्राइसिंग भी काफी तगडी रखी है लावा ने कैमरा से लेकर डिजाइन, डिस्प्ले सब चीज टेस्ट कर लिए मैंने आप लोगों के लिए लेकिन भाई लावा अगनी टू जो पिछले साल ही लॉँच हो था वो फिलाल अमजान पर अल्मोस्ट सेम प्राइस पर मिल रहा है तो कुछ लोग बहुत गंफ्यूज हो रहे ह है कि दोनों में ही सेम प्रोसेसर है, दोनों का ही कर्व डिस्प्ले है और दोनों ही 5G फोन है लेकिन भाई फरक है तो कौन सा फोन किस मामले में बेटर रहेगा एक-एक करके आपको बताता हूँ डिजाइन से शुरू करते हैं, दोनों ही matte glass finish में आते हैं वैसे तो लेकिन भाई जो blaze curve है वो थोड़ा सा छोटा compact और in-hand feel इसका मेरे को बेटर लगा अगर आपके थोड़ा से छोटे हाथ हैं, क्योंकि भाई one hand usage में ये definitely काफी जादा comfortable feel हुआ मुझे, आप देख सकते हो क काफी छोटे हाथ हैं मेरे, लेकिन भाई अगर आपका hand size बड़ा है, तो फिर definitely आपको दोनों में से किसी phone में दिक्कत नहीं आने वाली, overall दोनों ही phones look wise मुझे भाई बढ़िया लगे, हलके फुलके finger prints में देखने को मिल सकते हैं आपको, पर phone को पकड़के definitely मज़ा आता है, blaze curve in comparison to agni 2, तो यहाँ पर definitely इसका reason है, display का size, blaze curve का 6.67 inch है और agni 2 का हलका सा बड़ा 6.78 inch, also lava के according, इसमें 10 bit color मिलते हैं आपको agni 2 में, और ऐसा कुछ खास mention नहीं है, blaze curve के मामने नहीं है, तो मैं guess कर रहा हूँ कि 8 bit display होगा, लेकिन brightness का test, दोनों का ही करके दिखा दता brightness, जान से भाई, वीडियो pause करके आप अराम से देख लेना कि curve की कितनी जारी है brightness, and then यहाँ पर हम test कर लेते हैं, lava agni 2 की भी, इंडोर में आपको जादा फरक वैसे देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन outdoors में definitely थोड़ा bright रहेगा, blaze curve, भाई, speaker test आप लोगों के लिए मैं करके दिखा दता हूँ, अब वैसे हो सकता है कि आप लोग सोच रहे होगा, इतना फरक तो समझ में नहीं आ रहा है इन दोनों के बीच में, मतलब हाँ, size wise में थोड़ा बहुत फरक है, लेकिन भाई, अब आते हैं, storage पर, अब lava blaze curve, launch इतना सस्ता इसले हो रहा है, अगनी 2 से, क् यहां पर storage, जो base variant का है, वो 128 GB है, लेकिन यहां पर lava agni 2 जब launch हुआ था, same processor के साथ ही, इसमें 256 GB storage था, base variant का, और अब prices दोनों का same हो गया है, तो आपको लगेगा कि वहीं हाँ, lava agni 2 बेटर पर कोईगा, लेकिन there's a catch, क्योंकि यहां पर storage में improvement कर दिया है, अब जो storage type है, यह agni 2 में आपको UFS 2.2 storage मिलती है, अब इससे speed में फरक पढ़ने वाला है, कि भाई, fast रहेगा आपका blaze curve, even though इसमें storage 128 GB की है, जब यह आप data इदर से उदर कर रहे हो, और आपका phone read, write कर रहा है, processing अपने CPU से, तो उस मामले में definitely lead लेगा, lava blaze curve, लेकिन भाई, आपको अगर storage ब और price दोनों की same सी लग रही है, तो फिर agni 2 थोड़ा better pick हो सकता है, बाखी आपके इसाफ से कौन सा साथ important है, मुझे नीचे अभी comments में बताओ, next major फरक है दोनों के battery और charging speed में, अब blaze curve में तो आपको 33 Watt का charger मिलता है, और agni 2 के साथ 66 Watt का, जो इस segment में यार काफी fast है, तो बाटरी जो है यहां पर agni 2 की वो 4700 mAh है, और lava blaze curve की 5000 mAh, अब भले इसकी charging speed कम हो, लेकिन battery की efficiency इसकी better होने वाली है, थोड़ा extra जरूर चलेगा आपका यह phone, guess करो क्यों, 3 second देता हूं, 3, 2, 1, क्यों की भाई, display size में यहां पर फरक है, छोटा display है, curve का, साथी में battery भी थोड में ही same processor है, बाकि charging speed अगर आपकी priority है, तो agni 2 better pick रहेगा, लेकिन battery आपको ज़्यादा time तक चलानी है, तो थोड़ा सा better रहेगा आपका blaze curve, अब next चीज जो है, वो है warranty, क्योंकि भाई, जब आप लोग नया phone खरीदते हो, तो काफी ज़्यादा important बन जाता है, कि भाई, warranty औ servicing का क्या scene है, दोनों phone में आपको free home service तो मिलती ही है, लेकिन यार यहाँ पर एक edge मिल जाता है, अगनी 2 को, क्योंकि यहाँ पर free home replacement भी आपको मिलता है, by chance अगर internally आपके hardware में कोई दिक्कत आ जाती है, अगर आपका phone वगेरा कुछ damage नहीं अच्छे condition में है, कोई dent wind, बहुत major scratches ऐसे नहीं आ रखे, तो पूरा का पूरा आपका phone no question asked replace हो जाएगा, तो वही warranty के मामले में तो यह आगे निकल गया है, बागी service में number दोनों के same ही है, अब 5G अगर आपके लिए बहुत important है, तो यहाँ पर दोनों phones 5G support करते ही हैं, लेकिन अगनी 2 में थोड़े से extra bands हैं, वैसे भई, अगर आपका traveling का ज़्यादा scene नहीं रहता, बहार कहीं नहीं जाने वाले, जहाँ पर support करते हैं, लावा अगनी 2 के 5G bands, तो फिर कुछ ऐसे खास परक नहीं पड़ेगा, लेकिन आप देख सकते हो कि 5G आपके लिए कितना ज़्यादा important है, कितना use करते हो आप अ खेर अब बात कर ली जाए, cameras की, तो भई, यहाँ पर सबसे पहले आपको छोटा सा sample में आप लोगों को दिखा देता हूँ, lava blaze curve का, तो भई, फिलाल मैं shoot कर रहा हूँ, front camera से lava curve 5G के, और यहाँ पर हमें 1080p 30fps की video recording मिलती है, front camera पर stabilization फिलाल off है, आपको थोड़ा walking test करके दि आपको ब्लू कलर के पास में लिखे जाता हूँ, आप चेक कर सकते हो, front camera से blue color कैसे दिख रहा है, पीछे construction का background noise चल रहा है, तो आपको noise cancellation का भी idea लग जाएगा, को यह अलग से option तो नहीं दे रहा, आपको skin tones check करो, कैसे लग रहे है, normal walking कर रहा है अब हम, थोड़ी सी running भी कर के दिखा दता हूँ, front camera से, तो वही अब मैंने कर लिए stabilization on, यहाँ पे 1080p 30fps पर वीडियो अभी भी record हो रही है, लेकिन वीडियो थोड़ा सा crop in हो गया है, यह यह stabilization इसमें मिलते हैं, front camera में, आप चेक कर सकते हो, थोड़ी walking कर रहा हूँ, और अब करता हूँ, मैं थोड़ी स PS पर colors आप सारे check out कर सकते हो, कि greens कैसे लग रहे हैं, blues कैसे लग रहे हैं, यहाँ पर pink color कैसा लग रहा है, और autofocus कैसा है खास करके, यहाँ पर 2X का भी option मिल जाता है, तो 2X पर colors कितने vibrant लग रहे हैं, और color change, color shift आपको देखने को मिलता है, यहाँ थोड़ा सा exposure मैंने down कर लि पर अपार्ट फॉम इट, 1X पर आप लोग चेक आउट कर सकते हो, कि कैसे लग रहे हैं आपको colors, खेर अब video mode change कर दिया है, मैंने 1080p 60fps से, rare camera से ही मैं shoot कर रहा हूँ, जो main camera है, यहाँ पर colors आप लोग चेक आउट कर सकते हो, stabilization भी आप लोग टेस्ट कराता हूँ, 1080p 60fps पर कै तो भाई videos तो आप लोगों ने देख ली Lava Blaze Curve की, पर आप चलते हैं photos पर और साथ ही में थोड़ा सा comparison करेंगे हम Lava के Agni 2 के साथ भी, selfies में major फरक है, Agni 2 में 16 Megapixel का front camera है, और Blaze Curve में 32, 32 Megapixel का, और सिर्फ Megapixel में नहीं colors और quality में भी आपको फरक दिखी रहा होगा, वैसे photos videos में काफी फरक है दोनों ही phones में, और उसकी detail testing देखनी है, तो आप लोगों को पता ही है क्या करना है, क्या पता भाई, videos के मामले में कोई और phone better निकले, खेर photos में तो Agni 2 थोड़ा faded colors निकाल के देता है, लेकिन Blaze Curve close to natural रखता है, portrait selfie में Agni 2 background blur जादा कर लेता है, लेकिन अभ sharpness और color wise selfies better हैं Blaze Curve की, और वैसे जब मैंने against the light में portrait भी click करी थी selfie में, तो Agni 2 ने sky का color washout कर दिया, लेकिन Blaze Curve ने maintain रखा, तो definitely selfies के मामले में तो आगे निकल जाता है Blaze Curve, और यहां पर मैं यह चीज़ बोलना चाहूंगा, कि जो लावा Agni 2 में एक point missing था ना, जो कि था color accuracy, व यहनत किये लावाने तो वही definitely यहां पर थोड़ा shoutout बनता है, अब वैसे rare camera से भी Blaze Curve close to natural रखता है, photos और Agni 2 saturated pictures लेता है, पीछे के पत्तों के green थोड़े extra green लग रहे हैं, also इतादोरी के बाल extra pink, तो वही अब सारी testing मैंने आप लोगों को दिखा दिये, दोनों में क्या-क्य फरक है, वो भी बता दिया है, आपको कौन सा जादा value for money लग रहा है, और क्यों मुझे नीचे comments में बताना, बाकी अभी भी doubt है और दोनों का detailed camera comparison देखना है, तो उसके बारे में भी नीचे comments में बताना, और मैं आप लोगों को मिलता हूं next video में